राम राम दोस्तों, यहाँ पे एक न्यू एप्लीकेशन आ चुकी है, काफ़ी बेहतरीन एप्लीकेशन है दोस्तों, एक लोन एप्लीकेशन है, yes will credit loan application. इस एप्लीकेशन को कैसे यूज करना है, न्यू एप्लीकेशन है दोस्तों, काफ़ी लोग यूज कर रहे हैं। इस एप्लीकेशन से लोन आपको कैसे मिलेगा, क्या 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 डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है दोस्तों, क्या क्या प्रोसेस है, सारा कुछ आपको इस छोटी सी वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी। आप लोन भी ले सकते हो दोस्तों। Yes will credit loan application से अच्छा है, आपको क्या कैसे सारा कुछ आपको मालूम हो जाएगा दोस्तों। कुछ स्क्रीनशॉट फोटो भी आपको देखने को मिल रही होंगी। और दोस्तों पाँच मिनट में इस एप्लीकेशन से लोन भी आपको मिल जाएगा। क्या रियल है कि फेक है, सेफ है कि नहीं सेफ है, सारा कुछ आपको मालूम हो जाएगा। अबाउट this app में इस एप्लीकेशन की कुछ सिक्योरिटी के बारे में जानकारी मिल जाएगी, चेकआउट भी कर सकते हैं दोस्तों। एंड दोस्तों चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, जब भी मैं वीडियो बनाऊंगा सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगी। Yes Swill credit loan application को ओपन कर लेना अपने फ़ोन के अंदर। दोस्तों यहाँ पे welcome login is in yes will credit loan application, यहाँ पे आपका जो भी फ़ोन नंबर होगा उस फ़ोन नंबर से लॉगिन कर सकते हैं। ओटीपी वेरिफिकेशन करके लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक, क्लिक कर लेना। ओटीपी वेरिफिकेशन के बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी आपका फ़ोन नंबर होगा, जो भी आप फ़ोन नंबर यूज करते और दोस्तों उसके बाद आपको लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद क्या करना है, आपको कुछ इस प्रकार से न्यू इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो कि मैक्सिमम लोन अमाउंट जो है थ्री मिनट मनी आपको पाँच लाख रुपए मिल सकते हैं। लेकिन एप्लीकेशन सेफ है या सेफ है कि नहीं सेफ है ये भी आपको मालूम हो जाएगा। दोस्तों इस स्टेप को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। दोस्तों यहाँ पे आपको अप्लाई आवेदन करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक ब्लू कलर में। मैं आपको दिखाता हूँ अप्लाई आवेदन कैसे करना है। और यहाँ पे अप्लाई आप पाँच हज़ार से लेके पचास, एक लाख, पाँच लाख रुपए तक जितना भी बड़ा आपका लोन अमाउंट होगा अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के बाद यहाँ पे क्लिक कर देना है, आवेदन कर देना। आपको तीन स्टेप में आपको लोन पूरा मिलेगा। जैसे पहला स्टेप आपको क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि लोन अमाउंट रिक्वायरमेंट, आप कितना बड़ा लोन अमाउंट रिक्वायरमेंट करना चाहते हो, और यहाँ पे योर लोन टर्म्स, कितना टर्म्स है, और यहाँ पे आपको सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप बताते हैं दोस्तों। वांट लोन, और यहाँ पे वाई यू वांट लोन, और यहाँ पे आप तो दोस्तों चूज़ करना चाहते हो कितना बड़ा लोन होना चाहिए, कितना बड़ा आप लोन लेना चाहते हैं, कितने दिन में रिपेमेंट करना चाहते हो, रिपेमेंट करना है कितना, कैलकुलेटर भी कर सकते हो दोस्तों, ब्याज कितना लगेगा, तो सारा कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों सेकेंड वाले में आप रिटर्न डेट कब फिक्स करते हो, कब तक रिटर्न आपको करना है, तीन चार महीने में रिटर्न कर सकते हो। तो ये दोस्तों यहाँ पे एजुकेशन पे लोन ले रहा हूँ, तो यहाँ पे पहला स्टेप आपको ये देखने को मिलता है। पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है। सेकेंड स्टेप में आपका क्या है दोस्तों, फुल नेम है, ईमेल एड्रेस, एक ईमेल आईडी होती है आपकी, वो पैन कार्ड नंबर, जो पैन कार्ड होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पैन कार्ड आपका यहाँ पे यूज होगा, your your address, शिक्षा पे, और दोस्तों यहाँ पे वैवाहिक स्थिति, जैसे कि आपका स्थिति क्या है, जो भी है आपका, तो यहाँ पे फिलअप करते हैं सेकेंड स्टेप में फुल नेम और ये email ID, PAN card number, address, ये सब फिलअप कर लेते हैं फटाक से। और यहाँ पे देख सकते हो मैंने फिलअप कर लिया। फिलअप करने के बाद यहाँ पे ये कंटिन्यू करना है, तो यहाँ पे डॉट कॉम मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी में देख सकते हो ये कैपिटल में रहेगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप अगला करना है। यहाँ पे देख सकते हो कि मैं यहाँ पे ईमेल थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है तो ईमेल को सही कर लेता हूँ। सही करने के बाद अगला कर देते हैं और यहाँ पे अगला स्टेप खुल चुका है, नेक्स्ट स्टेप। और यहाँ पे लास्ट स्टेप में आपसे ये पूछा जा रहा है कि आप जॉब में क्या करते हो, जॉब कब से कर रहे हो, ये सारा कुछ, वर्क में कितनी सैलरी आती है, मंथली अर्निंग कितनी होती है, ये आपको थर्ड स्टेप में आपको देखने को मिल जाता है। एक तरीके से आपका बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे सबमिट किया जा रहा है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में Aadhaar card, PAN card use होता है, वो आपको मालूम होगा। यहाँ पे अगला स्टेप आपको क्लिक कर लेते हैं। और एप्लीकेशन सेफ है ये कि नहीं है, ये आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे अगला स्टेप क्लिक करते हैं, नेक्स्ट स्टेप। और यहाँ पे लास्ट स्टेप में आपसे ये पूछा जा रहा है कि आपका लोन अमाउंट कितना बड़ा था। तो लोन अमाउंट मेरा दोस्तों पाँच हज़ार रुपये, मैंने लोन अमाउंट क्लिक किया था पाँच हज़ार, देखा ही आपने। और यहाँ पे दोस्तों नाइन्टी वन डेज़ में आप मैं इनको रिटर्न करूँगा और ब्याज जो है चौहत्तर पॉइंट सेवन नाइन और यहाँ पे कुछ ऐसा लग रहा है मंथली चार्जेस, ठीक है दोस्तों, तो वो आप देख सकते हो। और यहाँ पे जीएसटी कुछ ऐसा, तो जीएसटी काट दिया, ब्राउजर है, तुषार सिंह मेरा नाम आ रहा है। और यहाँ पे अमाउंट जो कॉन्टैक्ट नंबर है ये भी आप देख सकते हो, कॉन्टैक्ट नंबर, संपर्क नंबर, तो ये सारा कुछ लास्ट स्टेप में। और यहाँ पे सबमिट जमा करना, ये इसी ये लास्ट पेज है। और इसके बाद जैसे सबमिट करता हूँ दोस्तों, अगला स्टेप आपका देख सकते हो क्या ओपन होना है, तो ये भी आपको सबमिट कर लेना। यहाँ पे जैसे कि मेरा यहाँ पे चेकआउट कर लेना लास्ट स्टेप, बैंक इन्फॉर्मेशन, आप किस बैंक में लोन लेना चाह रहे हो, होल्डर नेम और यहाँ पे bank account number, IFSC number, जो आपका आप होगा बैंक नंबर या आईएफएससी नंबर, वो यहाँ पे सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद आपको जो है लोन मिल जाएगा। और दोस्तों रियल है कि फेक है ये भी बता देता हूँ, ये एप्लीकेशन तो सही लग रही है दोस्तों। एक चीज़ और, अगर आप बैंक से लोन लेते हो तो कुछ आपके डॉक्यूमेंट और कागज़ पत्तर जो भी आपका वहाँ पे सबमिट होता है, तो बैंक एक तरीके से सेफ रहता है, तो बैंक से थ्रू आप लोन ले सकते हो। इस एप्लीकेशन में आप चेकआउट कर सकते हो और एप्लीकेशन के थ्रू लोन एक बार प्रोवाइड या पा सकते हो, देख सकते हो। एप्लीकेशन को यूज करने के बाद काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है जो कि आप देख सकते हो कि सारा कुछ क्लियर स्टेप बाय स्टेप हो चुका है। प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं, ये मेरा नंबर आपको देखने को मिल रहा होगा, तो यहाँ पे कॉल करना नहीं है अलाउ है, नंबर दिख गया होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। अबाउट अपडेट प्राइवेसी सिक्योरिटी है, तो ये चेकआउट कर सकते हो। एप्लीकेशन के अपडेट आते रहते हैं तो अबाउट यूज में आपको अपडेट मिल जाते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरी तरीके से समझ में आ चुका होगा। जिन्होंने लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। एंड दोस्तों yes will credit loan application एक अच्छी एप्लीकेशन है जो कि आपको देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे एक डॉलर की तरह या रुपए की तरह आपको चिन्ह मार्क देखने को मिल रहा होगा, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी है। और दोस्तों इस एप्लीकेशन के थ्रू आप जब भी लोन अमाउंट लोन लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो। और दोस्तों आप इससे अच्छा कि अगर आप बैंक के थ्रू, बैंक से आप लोन लेना चाहते हो, बैंक से सहायता लेना चाहते हो तो एक बार कैलकुलेट करके ब्याज और रिपेमेंट डे सारा कुछ आपको बैंक के थ्रू भी प्रोवाइड किया जाता है। तो एप्लीकेशन भी सेफ है आप और वहाँ पे आप बैंक से भी ले सकते हो। सिक्योरिटी आपको ज़रूरी है देखना तो आप एप्लीकेशन में सिक्योरिटी एक बार चेकआउट कर सकते हो। और यहाँ पे सारा कुछ आपको जो कि देखने को मिल जाता है एप्लीकेशन में, या Swill credit loan application में। और एप्लीकेशन में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ भी देखने को मिल जाती है, घर बैठे ले भी सकते हो लोन। जय हिंद, जय भारत, वंदे।